सो यह वाट्सप गाईज लेगा चोको आप लोकली सॉलुशन क्रीटिंग एक कंटेनराइज एप्लिकेशन विद बिल्ड बैक पैक का तो यार पासफ़ड को कपी करके इसको उपन हो जाने दो जब तक उपन हो रहा है हमें हलका से नीचे और एक्स्प्लोर करते हूं ठीके तो यहाँ पे बैक आजाना है इसके ओपन होनेगा ठीक है तो यह जल्दी ओपन हो जाएगा तो मैं कॉट्टिट पर क्लिक करता हूं यहां पर पेस्ट करेंगे पहली कमांड एंटर दबाएंगा ऑथरेस करने काया तो कर देंगा नहीं आया नेक्स कमांड पर डैफिनिटली आएगा इधर आ जाएंगे इस पर भी न आधर लिता है क्योंकि एठीक है अगेँ चेक में पर डैस पर क्लिक करेंगे फिर से क्लिक करेंगे डन हो जाने दो यह तो वेट करते क्या कमांडפर एग्जीकूट होई है यहां पर तो हो गई है यहां पर भी तिक पर्गी मिल चुग है अगीन बैक जाएंगे अब इस इस file and source code देखने की जरुबत नहीं छोड़ दो ठीक है यहाँ पर हमें अगें directory को change करने है तो change directory command का में यहाँ यूज करने है वाले इधर आएंगे इसको paste करेंगे एंटर दबाएंगे अगें बैक जाएंगे इस command को copy करेंगे अगें इस site पर हैंगे paste करेंगे एंटर दबाएंगे ठीक है सेम message लिखा चुका है perfectly done अगे नीचे स्क्रूल करेंगे टास्ट पर चलते हैं अब हमें एक बोला गया हमें open करना है editor को and edit करना है main.pa file को ठीक है तो इससी चीज को मैं copy कर लूँगा and inside पर आउंगा and a no आपको लिखना है space दिनी और इसको paste करना है and enter दबाना है and a no space दिनी है आपको enter दबाना है देन अगें आपको back आना है इस चीज को copy करना है copy करने के बाद replace the entire content जितना भी content उसको remove करना है इस file के अंदर तुम मैं remove करते जाता हूं ठीक है and आपको जोई अपना new command यहां पर paste करना रहेगा ठीक है सब्सक्राइब करना है इस चीज को copy करेंगे इस site पहेंगे paste करेंगे enter दबाएंगे then caps log अपनो open कर लेना and caps log open करके अब इसको execute होने देना ठीक है बीच में आपको wire दबाने को बोलेगा so मैं आपको आहीं पर सिधे मिलता हूं okay तो यहां पर हम वाय दबाने को बोल दिया है मैं वाय लिखना है enter दबाना है and इसको execute हो जाने देना है यह लेगा थोड़ा को time जब देक है execute हो रहा है कि आपको back आना है नीचे scroll करना है यहां पर हमें test करना रहेगा and then lab done okay तो इसको एक बार भी हो जाने देते है so finally काफी wait करने के बाद command यहां पर execute हो चुकी है again हमें back आ जाना है back आके हमें क्या करना है हमें यह वाले code को copy करना है यह कहां पर हो लेगा just उसके नीचे यह test the cloud run function के नीचे इतने part को copy करेंगे notepad open करना paste करना then again आना आको code पर code पर आके देना कोई यह service url copy करना है extra space copy नही copy करना है again is set पाएंगे enter दबाएंगे तो इसको paste करेंगे enter दबाएंगे ठीक है कुछ इस तरीके से तो यह हमारा काम ड़न हो जागा नीचे स्कूल करना चेक में प्रवाइस पर क्लिक करना हमारी एप्लिकेशन जो है वह यहां पर deploy हो चुकी है ठीक है तो आयो वीडियो चल